हेलो स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel stars vision classes पर, जिस पर आप सभी पढ़ते हैं बीएससी के लिए जूलॉजी, बॉटनी और केमिस्ट्री, जिसमें आज हम आप सभी के लिए bsc 5th semester की zoology class लेकर आए हैं, जिसमें आपकी बुक चल रही है diversity of Non-chordates and economic zoology, जिसमें कि हम लास्ट वीडियो में क्या डिस्कस कर रहे थे, हम एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइडिस की लाइफ हिस्ट्री या फिर उसके डेवलपमेंट की स्टडी कर रहे थे, जिसमें कि मैंने 6 पॉइंट्स आप सभी को नोट डाउन कराए थे, जिसमें कि मैंने 3 पॉइंट्स पिछली वीडियो में कंप्लीट किए थे, बाकी के 3 पॉइंट्स 4, 5th एंड 6 बाकी रह गया था, जिसको हम अपनी आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहला पॉइंट आज की वीडियो में हमारा क्या होने वाला है, इन्फेक्शन, यानी कि हम जानेंगे कि किस तरीके से इन्फेक्शन होता है एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइडिस का। The infection of final host is affected when the eggs are swallowed accidentally along with contaminated food, water or raw vegetables. On reaching the duodenum, the second stage rhabditoid larva hatches out of the egg. यानी कि जो फाइनल होस्ट में इन्फेक्शन होता है वो किस तरीके से होता है, जब एग्स हो, जो एस्केरिस के एग्स होते हैं, जब उन्हें एक्सीडेंटली निगल लिया जाता है कंटामिनेटेड फूड के साथ, यानी कि संक्रमित भोजन के साथ, पानी के साथ या फिर कच्ची सब्जियों के साथ, हरी सब्जियों के साथ जब उन्हें निगल लिया जाता है एक्सीडेंटली, तो क्या होता है, इसका जो इन्फेक्शन होता है वो फाइनल होस्ट में हो जाता है। ऑन रीचिंग द डिओडिनम, जब ये डिओडिनम में पहुंच जाता है तो जो सेकेंड स्टेज का लार्वा होता है रैब्डिटॉइड लार्वा, वह एग्स के बाहर हैच आउट हो जाता है, यानी कि एग्स के बाहर निकल जाता है जो रैब्डिटॉइड लार्वा होता है। इसके बाद क्या होता है, the larva is about 0.2 to 0.3 M M long with well developed alimentary canal, यानी कि जो लार्वा होता है वो 0.2 से लेकर 0.3 एम एम लॉन्ग होता है, जिसमें कि well developed alimentary canal, nervous system and excretory system present होता है। यानी कि जो ये जो रैब्डिटॉइड लार्वा होता है उसमें well developed alimentary canal, nervous system and well developed excretory system present होता है। Before setting down into the intestine, यानी कि इंटेस्टाइन में सेटिंग डाउन होने से पहले this larva pursues a migratory course, यह एक माइग्रेटरी कोर्स से होकर गुजरता है, एक माइग्रेशन वाले लेवल से होकर गुजरता है through the host body, host की बॉडी में, एंड माउल्ड्स ट्वाइस, और यह दो बार अपनी केचुली बदलता है, जिस तरीके से इसके शरीर का बाहरी खोल होता है उसे यह दो बार चेंज करता है। तो आइए हम बात करेंगे प्राइमरी माइग्रेशन की कि प्राइमरी माइग्रेशन किस तरीके से होता है। The second stage larva after hatching out of the egg penetrates the mucous membrane of the intestine, यानी कि जो सेकेंड स्टेज का लार्वा होता है वो जब एग्स के बाहर आ जाता है तो वो क्या करता है, वह इंटेस्टाइन की म्यूकस मेम्ब्रेन को पेनेट्रेट करता है या फिर उसे गलाने का प्रयास करता है, उसके बाहर निकलने का प्रयास करता है, जो स्मॉल इंटेस्टाइन की म्यूकस मेम्ब्रेन होती है।
And enters the blood stream, यानी कि जब वो इंटेस्टाइन की म्यूकस मेम्ब्रेन को पेनेट्रेट करके बाहर निकलता है तो यह ब्लड स्ट्रीम में पहुंच जाता है। It is carried to the liver through hepatic portal circulation, यानी कि यह हिपैटिक पोर्टल सर्कुलेशन द्वारा लीवर तक पहुंच जाता है। And from liver it reaches heart, और लीवर से यह कहाँ पहुंच जाता है? हार्ट में पहुंच जाता है, होस्ट के हार्ट में यह पहुंच जाता है। The pulmonary artery then carries it to the lung, और उसके बाद जो पल्मोनरी आर्टरी होती है यह इसे लंग तक पहुंचाती है। Here it settles down in the capillaries, यहाँ यह कैपिलरीज में सेटल डाउन हो जाता है और एल्वियोलाई या, या तो यह कैपिलरी में या फिर एल्वियोलाई में सेटल डाउन हो जाता है, स्थित हो जाता है। फॉर सम टाइम, कुछ समय के लिए, and undergoes two moultings one after the other, और एक के बाद एक यह दो बार अपनी केचुली बदलता है या फिर अपने बाहरी खोल को दो बार चेंज करता है। It attains a size of about one to two M M, उसके बाद यह one to two M M की साइज को प्राप्त कर लेता है। It again starts it migration, और इसके बाद यह फिर से अपना माइग्रेशन स्टार्ट करता है। जैसा कि आप सभी डायग्राम में देख पा रहे होंगे सारी स्टेजेस किस तरीके से होती हैं। इसके बाद हम सेकेंडरी माइग्रेशन की बात करेंगे। From alveoli the larva comes into the air passage and into the pharynx. उसके बाद एल्वियोलाई से लार्वा कहाँ पहुँचता है? एयर पासेज या फिर फेरेंक्स में पहुँच जाता है। Here it irritates the pharyngeal wall, यहाँ यह फेरेंजियल वॉल को इरिटेट करता है एंड कॉजेज कफिंग, और कफ का कारण बनता है। With coughing it is swallowed and reach the intestine, और कफ के साथ यह दोबारा से निगल लिया जाता है और इंटेस्टाइन में पहुंच जाता है। Inside the intestine it moults for the last और द फिफ्थ टाइम्स, और इंटेस्टाइन में यह फिर से एक बार अपने बाहरी आवरण को चेंज करता है। यह कौन सी बार होता है? यह पांचवी बार होता है। पहले दो बार चेंज करता है, उसके बाद दोबारा यह दो बार अपने आवरण को चेंज करता है, और इसके बाद जब यह कफ के साथ इंटेस्टाइन में पहुंचता है तो यह पांचवी बार अपने बाहरी आवरण को, बाहरी खोल को बदलता है। And assumes the organisation of the adult, और यह माना जाता है कि इसके बाद यह एडल्ट का ऑर्गेनाइजेशन हो जाता है, एडल्ट का ऑर्गेनाइजेशन कर लेता है। Within six to ten weeks, छः से दस वीक्स में इट बिकम्स सेक्सुअली मैच्योर, यह सेक्सुअली मैच्योर हो जाता है, लैंगिक रूप से विकसित हो जाता है। तो ये थी सारी लाइफ हिस्ट्री एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइडिस की। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा। आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप सभी वीडियो को लाइक कर दिया करें और कमेंट करके ज़रूर बताया करें कि वीडियो आप सभी को कैसी लगी है। अगर आप सभी चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और आप सभी को अगर नोट्स से रिलेटेड कोई भी हेल्प चाहिए तो आप सभी हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप सभी को इस वीडियो की नोट्स पीडीएफ में चाहिए तो आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, जहां पर आप सभी को पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएगी। वहां से आप सभी सारे नोट्स कंप्लीट कर सकते हैं। आपको जिस भी सब्जेक्ट की जो भी पीडीएफ चाहिए, कोई भी वीडियो की, आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताएं, सारी पीडीएफ आप सभी को प्रोवाइड करा दी जाएगी। Thanks.